हलो एब्रीवन, आज की वीडियो बहुत ही जादा रिक्वेस्टिड वीडियो है, इसमें मैं आपको मोनो कॉरियोनिक डाई एमनियोटिक ट्विन प्रिग्नेंसी को पॉइंट टू पॉइंट समझाने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखियेगा मोनो कॉरियोनिक डाई एमनियोटिक ट्विन प्रिग्नेंसी का मतलब होता है, कि इसमें जो प्लासेंटा की संख्या रहती है, वो एक ही होती है, बट इसमें जो दोनों बच्चों की पानी की थेली होती है, वो अलग-अलग होती है Monochorionic Diagnetic Twin Pregnancy में जो आपके दोनों बेबी होते हैं वो एक जैसे दिखने वाले होते हैं एंड इसके साथ ही इनके जो जेंडर होते हैं वो भी सेम ही रहते हैं एंड इनको identical twins भी बोला जाता है एंड अब हम बात करते हैं कि ये बनते कैसे हैं तो एक जल से दिखने वाले twins भी एक ही एब और एक ही इस्पम के द्वारा आते हैं किसी भी गर्बाधान की तरह इस भी एब और इस्पम एक साथ जोड़ते हैं लेकिन fertilization की प्रक्रिया होने के बाद जो एब होता है वो तोरन two part में divide हो जाता है क्योंकि ये एक ही अंडे से बनते हैं तो इसलिए इनको monogigotic twins भी बोला जाता है एंड इस तैप की twin pregnancy में कुछ ज़्यादा रिस्क रहते हैं एंड इसलिए आप भी बिल्कुल उम्मीद कर सकती हैं कि इसमें आपको जादवर ultrasound कराने की बिल्कुल जरूरत पढ़ सकती है एंड इसके साथ आपको fatal ecocardiology की भी जरूरत हो सकती है अधिकांस monochorionic diamniotic twins baby का जो जनम होता है वो बिना किसी serious complications के होता है भले ही इस type की twin pregnancy में जर्म से पहले कोई भी complications ना रहे हो उसके बाद भी monochorionic diamniotic twin pregnancy में जो delivery होती है वो time से पहले ही हो जाती है एंड इस type की twin pregnancy में risk से बचने के लिए C-section के chance बहुत जादा बढ़ जाते हैं और इसमें normal delivery की समभाबना बहुत ही कम एंड ना के बरावर होती है और आपको इसमें normal delivery तभी try करनी है जब आपके doctor आपको suggest करते हैं otherwise आपको बिलकुल नहीं करना है एंड इसमें delivery का जो सही time होता है वो होता है 36 weeks से लेकर के 37 weeks के बीच में हो जाना एंड इस type की twin pregnancy में placenta के अंदर blood supply से related complications होने का भी risk रहता है एंड इसमें 10 से 15% monochorionic dieamniotic twin pregnancy में twin to twin transfusion syndrome हो सकता है इसका मतलब होता है कि कभी कभी कुछ case में किसी बच्चे को blood जादा पहुसता है और किसी बच्चे को blood कम पहुसता है तो इस situation को ही twin to twin transfusion syndrome बोला चाता है twin to twin transfusion syndrome से एक या दोनों बच्चों में गंबीर बिमारी या फिर उनकी death भी हो सकती है और यह जो समभाबना होती है वो 16 weeks से लेकर के 24 weeks के बीच में रहती है और इसके अलाबा यह सिकायत कभी भी हो सकती है तो आपको यहाँ पे बिल्कुल घबराना नहीं है बलकि आपको बहुत ही जादा ध्यान रखना है और time to time बिल्कुल check up कराते रहना है और डॉक्टर से मिलते रहना है और आपको किसी भी तरह की कोई भी लापरवाई नहीं करनी है और अब हम बात करते हैं डाइट को लेकर तो आपको twin pregnancy में डाइट को लेकर बिल्कुल भी confuse में नहीं होना है आपको बस चोड़ी चोड़ी बातों का ध्यान रखना है जैसे कि आपको junk food बिल्कुल avoid करना है अगर आपका बहुत जादा बन करता है तो आप बीक्स में एक या फिर दो बार लें बट बहुत ही कम मात्रा मिलें तरल बदाट्टू का सेवन जादा से जादा करें जिससे कि आपकी बॉड़ी में पानी की कमी ना हो जैसे कि आप juices अच्छी मात्रा में लीचिए बूद है, मठा है और एक नारियल पानी डेली जरूर लेंगे आपको बहुत ही जादा फाइदा करेंगा आपको healthy खाना खाना है जो भी खाईएगा healthy खाईएगा जिसमें आप dry fruit लीचिएगा आप सलाद लीचिएगा आप हरी सब्जियां लीचिएगा और आप डालों का सेबन करिए और इसके साथी आपको अपनी डायेट में खी जरूर लेना है और आप एक बात ध्यान रखें कि आपको डॉक्टर जो भी iron या फिर calcium या फिर gin किसी भी तरह की कोई भी supplements देते हैं तो वो आपको regular लेने हैं बिल्कुल भी लापरबाई नहीं करनी है और इसके साथी आपको जो pregnancy में TK लगते हैं वो भी time पर लगवाने हैं और बहुत जादा tension नहीं लेना है बहुत जादा mind पर pressure नहीं डालना है कि मेरी situation delivery होगी या फिर normal बस आप इस बात का ध्यान रखें कि delivery चाहे किसी भी तरीके से उख फरक नहीं पड़ता है आप और आपके दोनों बेबी अच्छे से इस दुनिया में आ जाए बस आपको इसी बात का ध्यान रखना है अगर आपको ये वीडियो पसंत आया तो प्लीज एक लाइक जरूर करें और चैनल को भी शब्सक्राइब करें साथ ही में बल आइकन दबाएं ताकि मेरे हर वीडियो का notification आपको time से मिले So thank you friends, मिलते हैं अगले वीडियो में